नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हमारे यहाँ UGC NET की फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर साइकोलॉजी की प्रिपरेशन कराई जा रही है। तो आज का हमारा ये Teaching Aptitude unit one का जो टॉपिक है निदेशात्मक सुविधाएँ। तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखते हैं निदेशात्मक सुविधाएँ क्या होती है। तो निदेशात्मक सुविधाएँ शिक्षण संस्थाओं के माध्यम से शिक्षण की प्रक्रियाओं को क्या करती है, प्रभावित करती है। तो जो निदेशात्मक सुविधाएँ होती है, जहाँ पर शैक्षणिक वातावरण, संस्था की जो सुविधाएँ होती है, इन सारी सुविधाएँ क्या होती हैं कि हमारी जो शिक्षण की प्रक्रिया होती है उसको प्रभावित करती है। निदेशात्मक सुविधाओं में संस्थाओं का प्रबंधन, नीतियाँ और उद्देश्य महत्वपूर्ण होता है। तो निदेशात्मक जो सुविधाएँ होती है उसमें क्या होता है, संस्था का जो प्रबंधन होते हैं, उनके रूल्स रेगुलेशंस जो होते हैं और उनका जो पर्पस जो होता है, वो सब बातें ही उसमें महत्वपूर्ण होती है। इसके साथ उसके द्वारा ही की जा रही सुविधाएँ जैसे कि अध्ययन सामग्री, शिक्षण पद्धति और विधियाँ, रेडियो, स्लाइड, कंप्यूटर, जांच प्रक्रिया आदि का समावेश होता है। यानी कि निदेशात्मक सुविधाओं में जो संस्थाओं के प्रबंधन, नीतियाँ और उद्देश्य के साथ साथ क्या अध्ययन अध्ययन सामग्री, शिक्षण पद्धति, विधि, यानी कि शिक्षण से संबंधित सारी बातें उसे जोड़ी होती है। यह गुणवत्तापूर्ण शैक्षणिक वातावरण बनाकर शिक्षण प्रक्रिया को प्रभावी बनाते हैं। तो ये क्या होता है, गुणवत्तापूर्ण शैक्षणिक वातावरण तैयार करता है और उसके अकॉर्डिंग शिक्षण की प्रक्रिया को क्या किया जाता है, प्रभावी बनाया जाता है। आप मान लीजिए कि अगर कोई क्लासरूम है और उस उस क्लासरूम में ज़्यादा प्रकाश नहीं आ रहा है तो बच्चे पढ़ने, बच्चे को ऐसे कम प्रकाश वाले Class में बिठाएंगे तो बच्चे का ध्यान पढ़ाई में ज़्यादा नहीं रहेगा, है ना। तो ये सारी बातें उनको याद रखनी चाहिए। फिर उसके बाद देखते हैं दोस्तों, तो उसके बाद देखते हैं तो मान लीजिए कि कोई मान लीजिए कि कोई स्कूल है, कोई विद्यालय है, उसके आसपास का जो माहौल होता है वो पूरा दिन शोर शोर से भरा हुआ होता है, यानी कि शोर शोरगुल बना रहता है। तो क्या है, बच्चों का ध्यान पढ़ाई में ज़्यादा नहीं रहेगा, लेकिन बाहरी आवाज़ पर ज़्यादा चल, चले जाएगा। तो ये सारी बातें हमें जो संस्था संस्था की जो सुविधा है उसमें हमें ये बातें उसे ध्यान में रखनी होती है। यानी कि जो संस्था का जो शैक्षणिक वातावरण और उसके साथ साथ जो बाहरी वातावरण है और संस्था की जो सुविधाएँ हैं, उन सारी बातों को हमें ध्यान में रखना चाहिए।
आगे देखते हैं, निदेशात्मक सुविधाओं में शैक्षिक वातावरण और संस्थागत सुविधाएँ दोनों की बात की जाती है। तो चलिए इन दोनों को हम डिटेल्स में देखते हैं। तो शैक्षिक वातावरण तो शैक्षिक कार्यों को लागू करते समय जो व्यवस्था और स्थितियाँ प्रभावी रहती है, उस व्यवस्था और स्थितियों को क्या कहा जाता है? शैक्षिक वातावरण कहा जाता है। यानी कि जब हम शैक्षिक कार्य करते हैं तो उस समय जो भी व्यवस्था, जो भी स्थितियाँ होती हैं, उन स्थितियों में, उन स्थितियाँ जब हमारी शिक्षण की प्रक्रिया में प्रभावित होते हैं तो उस टाइम पर उन स्थितियों को, उन व्यवस्थाओं को हम क्या कहेंगे? शैक्षिक वातावरण कहेंगे। जिस तरीके से मान लीजिए कि कोई विद्यालय है तो उसके आसपास मैंने अभी आपको बताया कि उसके आसपास शोरगुल बना रहता है, यानी कि कोई बहुत ज़्यादा यातायात के जो साधन होते हैं वो आने जाने वाले ज़्यादा होते हैं और उसी उसी रोड पर अगर विद्यालय है तो स्वाभाविक है कि वो शिक्षण की प्रक्रियाओं को क्या करेगा, इफ़ेक्ट करेगा और इफ़ेक्ट करेगा उसके आधार पर क्या होगा, बच्चों का ध्यान अपनी पढ़ाई से ज़्यादा बाहरी आवाज़ पर ज़्यादा जाएगा। तो ये हमारा शैक्षणिक वातावरण होगा। शैक्षणिक वातावरण से संबंधित ध्यान रखने योग्य बातें देखिए। तो इसमें विद्यालय कितनी दूरी पर है, इस बात को ध्यान में रखना चाहिए। जो भी संस्थाएँ होती है, उन संस्थाओं वालों को क्या करना चाहिए, जो बच्चे का घर और विद्यालय के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो ज़्यादा ना हो, उसका ध्यान रखना चाहिए। अगर डिस्टेंस ज़्यादा होगा तो क्या होगा कि बच्चे आने जाने में ही थक जाते हैं। तो इसका जो आने जाने में जब आने में जब थक जाते हैं बच्चे तो उसका इफ़ेक्ट उसकी पढ़ाई पर पड़ता है। तो ये बात भी हमें खास याद रखनी चाहिए। उसके बाद है संस्थाएँ और विद्यालय के आसपास की सामाजिक तथा प्राकृतिक स्थिति कैसी है उसके बारे में भी संस्था को ध्यान में रखना चाहिए। यानी कि उसके आसपास ऐसा माहौल अगर हो कि चलो कोई विद्यालय है और उसके आसपास ऐसे लोग रहते हैं जो पूरे दिन लड़ते झगड़ते रहते, तो इसके इफेक्ट लड़ाई झगड़ा उसका जो इफ़ेक्ट होता है वो बच्चों पर ज़्यादा काफ़ी पड़ता है। फिर प्राकृतिक स्थिति को भी हमें याद ध्यान में रखना चाहिए कि ऐसी भी जगह ना होनी चाहिए कि जहाँ पर सुनसान जगह हो और बच्चे आने जाने में बच्चे को डर लगता हो या फिर बच्चों बच्चों को कोई खतरा हो, ऐसी ऐसी स्थिति भी नहीं बननी चाहिए। तो विद्यालय के आसपास की जो सामाजिक तथा प्राकृतिक स्थिति कैसी है उसे भी ध्यान में रखनी चाहिए। विद्यालय किसी कारखाने के पास, मंदिर, मस्जिद या विवादास्पद स्थान से संबंधित नहीं होना चाहिए। तो जो भी विद्यालय है वो क्या है, किसी कारखाने के पास नहीं होना चाहिए। आपको पता है कि कारखाने में क्या होता है, पूरा दिन शोरगुल में मचा रहता है। अगर मान लीजिए कि कभी कारखाने में कोई आग जैसी घटना घट जाती है तो क्या होता है, विद्यालय में जो बच्चे पढ़ते हैं उसे, उस आग की असर यहाँ पर भी पड़ सकती है। तो ये कारखाना वाला जो होता है वहाँ से विद्यालय को हमें दूर ही रखना चाहिए, यानी कि कारखाने के आसपास कोई विद्यालय नहीं होना चाहिए। फिर मंदिर के पास, तो मंदिर के पास क्या है, लोग आते जाते रहते हैं तो क्या है, घंट बजाते हैं या फिर मंदिर में पूजा अर्चना करते तो उसका आवाज़ भी विद्यालय तक पहुँचता है। इसके कारण मंदिर के आसपास भी या मस्जिद के आसपास भी विद्यालय नहीं होना चाहिए और विवादास्पद स्थान से स्थान से भी संबंधित वो विद्यालय नहीं होना चाहिए। विद्यालय एकांत स्थान पर भी नहीं होना चाहिए जहाँ तक पहुँचने में बच्चों को क्या हो, परेशानी हो। जो मैंने आपको बताया कि अगर सुनसान जगह होगी, आसपास एकांत की, एकांत में अगर वो विद्यालय होगी तो क्या होगा, बच्चे में, बच्चे आने जाने में डरते होंगे या फिर क्या होता है, कोई भी घटना उसके पास घट जाती है तो आसपास कोई नहीं होता तो उससे उससे बच्चे की जान को भी खतरा हो सकता है। तो विद्यालय एकांत स्थान पर भी नहीं होना चाहिए। शैक्षिक वातावरण से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में बात करते हैं तो शैक्षिक वातावरण में नेतृत्व संरचना शैक्षिक प्रशासन का एक विकासोन्मुखी कारक है। तो यहाँ पर क्या तो आप देखते हैं सामाजिक विकास के लिए एक समुदाय विशेष की आकांक्षाएँ भी महत्वपूर्ण होती है। और यहाँ पर नेतृत्व के बारे में बताया गया तो समाज की जो प्रकृति होती है वो प्रकृति और उसकी आवश्यकता के आधार पर क्या होता है, नेतृत्व की संरचना होनी चाहिए। नेतृत्व में इस प्रकार की व्यवस्था भी होनी चाहिए कि धार्मिक दृष्टि से कोई भी भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए और संस्कृति के विपरीत नेतृत्व का कर्ता को कार्य नहीं करना चाहिए और बुद्धिमत्ता पूर्वक सामाजिक विकास के लिए शैक्षिक कार्यक्रम भी निर्धारित किए जाने चाहिए। इस तरीके से हमें शैक्षिक प्रकाश प्रशासन का एक विकास भी करना चाहिए। तो शैक्षणिक वातावरण के अकॉर्डिंग शैक्षिक प्रशासन का एक विकास भी होता है। शैक्षिक वातावरण के लिए आवश्यक है कि शिक्षा के विकास में मानवीय विकास के पहलू को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। तो शैक्षिक वातावरण के लिए ये भी आवश्यक होता है कि जो शिक्षा का जो विकास है उसमें मानवीय विकास के पहलू को भी हमें क्या देनी चाहिए, प्राथमिकता देनी चाहिए। शैक्षिक वातावरण के लिए आवश्यक है कि पारिवारिक वातावरण अच्छा होना चाहिए। अगर बच्चे का पारिवारिक वातावरण अच्छा नहीं होगा तो शैक्षिक वातावरण भी उसके लिए अच्छा नहीं होगा। तो शैक्षिक वातावरण के लिए ये भी आवश्यक होता है कि पारिवारिक वातावरण भी कैसा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए।
समुदाय की प्रकृति का निर्धारण, जनसंख्या की प्रकृति, जीवन आकांक्षा, आर्थिक स्तर, व्यवसाय व पेशा, यातायात व संचार, सामाजिक गतिशीलता आदि की आधार पर भी एक अच्छे शैक्षिक वातावरण की संरचना की जा सकती है। यानी कि शैक्षिक वातावरण की हमें जब संरचना करनी है अच्छे शैक्षिक वातावरण की तो हमें प्रकृति का निर्धारण भी करना होगा, जनसंख्या की प्रकृति को भी देखना होगा, जीवन की आकांक्षाओं को भी देखना होगा, आर्थिक स्तर को भी देखना होगा, व्यवसाय और उसका जो पेशा होता है उसे भी देखना होता है, यातायात व संचार कम्युनिकेशन के जो माध्यम होते हैं उसके बारे में भी सोचना होगा और सामाजिक गतिशीलता के बारे में भी सोचना होता है। तो इसे अगर ये सारी बातें अच्छे से हैं तो फिर हमारा जो शैक्षिक वातावरण है उसकी संरचना भी किस अच्छे से की जा सकती है। उसके बाद है शैक्षिक वातावरण पर जलवायु, समुद्र तल से ऊंचाई, स्थानीय व्यवसाय, प्राकृतिक संसाधनों की मात्रा, उपलब्धि एवं संचार साधनों आदि का प्रभाव पड़ता है। तो शैक्षिक वातावरण पर अगर आ, कोई भी मान लीजिए कोई विद्यालय है तो वो कोई नदी के आसपास या कोई समुद्र के आसपास होता है तो समुद्र के आसपास तो लगभग लगभग नहीं होता है, लेकिन नदी के आसपास ज़रूर होता है। तो नदी के आसपास होता है या फिर समुद्र की ऊंचाई पर होता है तो समुद्र तल से जो ऊंचाई पर होता है उसके स्थानीय जो व्यवसाय होता है, प्राकृतिक जो संसाधन है उस, उन सभी की मात्रा और उपलब्धियाँ एवं जो कम्युनिकेशन के जो माध्यम है यानी कि मीडियम है कम्युनिकेशन के तो उनकी भी क्या उनका भी शैक्षिक वातावरण पर असर पड़ता है। जैसा संगठन एवं संस्थाएँ होती है, उन्हीं के उद्देश्य एवं नीतियों के अनुसार शैक्षिक विकास प्रभावी होता है। यानी कि जिस तरह संगठन जो संगठन या संस्थाएँ जिस तरीके की होती है, उसी तरीके से उनका जो शैक्षिक विकास होता है, वो ज़्यादा अगर कोई संस्था में मान लीजिए कि अच्छी सुविधाएँ हैं और बच्चों को अच्छी तरीके से पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, उनको सारे जो दृश्य श्राव्य सामग्री है, श्राव्य सामग्री है, दृश्य सामग्री, उन सभी सामग्रियों का आधार लेकर अलग अलग पद्धतियों से बच्चों को पढ़ाया जाता है। तो मान लीजिए कि जो संस्था का जो विकास है वो भी बढ़ेगा और शिक्षण का विकास भी बढ़ेगा, यानी कि शैक्षिक विकास भी उससे प्रभावित होता है।
शैक्षिक वातावरण में समुदाय की आकांक्षाएँ भी महत्वपूर्ण होती है। तो शैक्षिक वातावरण में जो समुदाय होते हैं, उनकी क्या आकांक्षाएँ हैं, वो क्या सोचते हैं, वो कैसे, किस तरीके से सपोर्ट करते हैं, ये सारी बातें शैक्षिक वातावरण में महत्वपूर्ण होती हैं। सरकार की प्रकृति, सरकार के आर्थिक प्रावधान, सरकार के कार्य तथा शिक्षा के संवैधानिक प्रावधान आदि शैक्षिक वातावरण को प्रभावित करने वाले तत्व हैं। यानी कि जो भी राज्य हैं, जो राज्य सरकार है, केंद्र सरकार है, उनकी जो शिक्षा के प्रति जो प्रकृति होती है, उनकी जो आर्थिक मदद जो मिलती है उन सरकार के द्वारा और सरकार के जो कार्य होते हैं शिक्षा क्षेत्र में, जो शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए जो कार्यक्रम किए जाते हैं, बच्चों को आगे ले जाने के लिए जो योजनाएँ बनाई जाती हैं, तो इन सभी बातों से क्या होता है, उन सभी बातों से शैक्षिक वातावरण भी क्या होगा, प्रभावित होता है। अब देखते हैं, अभी हमने देखा शैक्षणिक शैक्षिक वातावरण के बारे में। अब हम देखते हैं संस्थागत सुविधा, यानी कि संस्था में, जिस संस्था में बच्चे पढ़ रहे हैं उस संस्था की जो सुविधाएँ होती है उसकी किस तरीके से प्रभाव पड़ता है। तो संस्थाएँ छात्रों के योग्य पाठ्यक्रमों को रुचिकर बनाकर शिक्षण से प्रभावित, शिक्षण को प्रभावित बनाते हैं। तो क्या है, संस्था संस्थाएँ क्या करती है, छात्रों के जो योग्य पाठ्यक्रम है उसे रुचिकर बनाने का प्रयास करती है और उसे बच्चे उस संस्था में अच्छे आ जाए, पढ़ाई के लिए आए और उन्हें भी वहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिले, तो क्या होगा, वो शिक्षण की प्रक्रिया को प्रभावित करेगा। प्रबंधन एवं कुशल तकनीकों को बढ़ावा देकर शिक्षण को सफल बनाते हैं। तो संस्था जो भी संस्था वाले होते हैं, आपने देखा होगा वो हर एक संस्था वाले यही चाहते हैं कि हमारे यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पढ़ाई के लिए आए, इसीलिए वो क्या करते हैं, संस्था में बहुत सारी सुविधाएँ उपलब्ध कराते हैं और इसके अकॉर्डिंग बच्चों को पढ़ाने की, सिखाने की कोशिश करते हैं। तो प्रबंधन एवं कुशल तकनीकी के जो टेक्नोलॉजी है अभी के समय में, उन टेक्नोलॉजी का यूज़ करके उनको बढ़ावा देकर शिक्षण को सफल बनाने की कोशिश करते हैं। सामाजिक परिवेश से अवगत होकर मनोवैज्ञानिक एवं गुणवत्तापूर्ण प्रभावी तथ्यों को जांच कर उन्हें बढ़ावा देते हैं। तो संस्थाएँ क्या करती है, संस्थागत सुविधाएँ जो होती है वो सामाजिक परिवेश से अवगत होती है, यानी कि उसके आसपास के जो जो लोग रहते हैं वो किस प्रकार के लोग रहते हैं, उन सभी बातों को ध्यान में रखकर संस्था में सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाती है और उसके आगे उस सुविधाओं का इस्तेमाल वही मनोवैज्ञानिक एवं गुणवत्तापूर्ण प्रभावी तथ्यों को जाँच कर उन्हें बढ़ावा देने में होता है। उसके बाद है कुशल क्षमता के विकास हेतु शिक्षण, प्रशिक्षण, जाँच जैसी महत्वपूर्ण पहलें करती है। यानी कि संस्थाएँ क्या करती हैं तो जो अपनी संस्था का विकास करने के लिए, शैक्षिक विकास करने के लिए वो शिक्षण और प्रशिक्षण और जाँच जैसी जो महत्वपूर्ण जो पहले हैं वो भी वो करती है। कुशल प्रशिक्षित शिक्षक प्रौद्योगिकी आधारित शिक्षण सहायक सामग्री को बढ़ावा देता है। यानी कि अगर कोई शिक्षक है वो प्रशिक्षित है और कुशल कुशल प्रशिक्षित है, उसने जो ट्रेनिंग ली है वो बहुत अच्छे से ली है। अगर अगर वो आ, वो टीचर टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छे से जानता है, तकनीकी को बहुत अच्छे से जानता है, तो वो क्या होगा, वो टेक्नोलॉजी का यूज़ बच्चों को सिखाने के लिए करेगा और इससे क्या होगा, इससे उसका जो टीचिंग होता है वो टीचिंग क्या होगा, इफ़ेक्टिव होगा। वर्तमान में मुक्त विद्यालय जैसी संस्थाओं ने दूरस्थ शिक्षा कार्यक्रमों को आयोजित करके छात्रों को बड़े स्तर पर लाभान्वित किया है। अब देखिए पहले के समय में क्या था कि बच्चों को अगर पढ़ाई करनी होती है, आपने देखा होगा कि जब हमारा देश स्वतंत्र नहीं हुआ था उसके पहले की बात की जाए, जब यहाँ पर अंग्रेज़ आए थे उसके पहले की जो बात की जाए तो क्या होता था, सबको पढ़ाई करनी होती तो वो क्या करते, विदेश जाना पड़ता है ना। जिस तरीके से गांधी जी गए थे, उस तरीके श्री अरविंद गए थे, इसी तरीके से वो लोग क्या करते थे, यहाँ पर पढ़ाई यहाँ तक जितनी पढ़ाई होती थी वो कर लेते थे और फिर बाकी की पढ़ाई वो लोग क्या करते थे, बाहर के देश में जाकर पढ़ाई करते थे। अब आप ही सोचिए, अगर आपके पास, अगर आपके, आपने बारहवीं पास कर ली और पीटीसी की या तो फिर आपने बीएड कर लिया होगी। अब बीएड करने के बाद क्या होता है, आपकी जॉब लग गई तो फिर अभी आपको आगे पढ़ाई करनी है तो गवर्नमेंट जॉब अगर किसी की होगी तो क्या होगा कि वो लोग रेगुलर मोड पर कॉलेज नहीं कर पाएँगे, है ना। तो रेगुलर मोड पर जब कॉलेज नहीं कर पाते तो ये ये बच्चे क्या करेंगे, इनको भी पढ़ना है, उन, इनको भी आगे बढ़ना है। तो उसके लिए हमारे भारत में जो दूरस्थ शिक्षा के कार्यक्रम चल रहे हैं, यानी कि ओपन यूनिवर्सिटी जो खुली हुई है। उन ओपन यूनिवर्सिटी में क्या होता है, ओपन यूनिवर्सिटी में घर बैठकर ही आप एग्ज़ाम यानी कि पढ़ाई कर सकते हो और जो ईयर्स के अंत में या तो फिर आ, किसी सत्र के अंत में आप क्या करते हैं, एग्ज़ाम देने जाना पड़ता है। तब तक आप घर बैठे ही एग्ज़ाम घर बैठे ही पढ़ाई कर सकते हैं, यानी कि आपको वहाँ पर कॉलेज में जाना होता नहीं है। तो ये दूरस्थ शिक्षा हुई कि बच्चा घर पर रहकर भी वो क्या करता है, पढ़ाई कर सकता है। तो उसके ऐसी जो दूरस्थ शिक्षा के कार्यक्रमों जो स्टार्ट किए गए हैं, तब से छात्रों को बड़े स्तर पर क्या किया गया है, शिक्षा से लाभान्वित किया गया है। संस्थाएँ ऑनलाइन शिक्षण सामग्री को बढ़ावा दे रही है। अब अभी के समय में आप देख रहे हैं कोरोना की महामारी है, तो कोरोना की महामारी में आपने देखा होगा, आप सभी ने पढ़ाई की होगी, आपने सभी ने, अगर किसी ने इस बार UGC NET की एग्ज़ाम भी दी होगी तो सबने कहीं से और कहीं ना कहीं से मटेरियल्स इकट्ठा किया होगा। तो किसी ने, किसी के पास बुक्स भी नहीं होगी तो वो लोग क्या करेंगे, यूट्यूब पर ऑनलाइन शिक्षण प्राप्त करेंगे। जिस तरीके से आप अभी मेरे मेरे पास से ऑनलाइन शिक्षण पा ऑनलाइन शिक्षण प्राप्त कर रहे हैं, तो ये क्या है, ये आपकी ऑनलाइन शिक्षण सामग्री को अभी के समय में संस्थाएँ क्या कर रही है, बढ़ावा दे रही है। यानी कि अभी के कोरोना की महामारी में सभी बच्चे घर पर है, अभी स्कूल भी स्टार्ट नहीं हुई है, तो टीचर्स क्या करते हैं, टीचर्स को आदेश किया गया है कि उन लोगों को ऑनलाइन टीचिंग कराना है। तो टीचर्स या तो फिर जूम के माध्यम से या फिर मीट गूगल मीट के माध्यम से या फिर माइक्रोसॉफ्ट टीम के माध्यम से या फिर अदर किसी के भी ऐप या ऐप के माध्यम से टीचर्स क्या कर रहे हैं, बच्चों तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं और उन बच्चों को ऑनलाइन शिक्षण देने की कोशिश कर रहे हैं। तो संस्थाएँ क्या करती है, अभी के समय में ऑनलाइन शिक्षण सामग्री को बढ़ावा दे रही है। संस्थाएँ शिक्षार्थी की मानसिक, सामाजिक कौशल आदि विकास के लिए जिम्मेदार होती है। जो भी संस्थाएँ होती है वो बच्चों की मानसिक, सामाजिक और कौशल आदि विकास के लिए जिम्मेदार होती है। यानी कि अगर जो संस्था अच्छी होगी, संस्था में जो साधन होंगे वो अच्छे से उपलब्ध होंगे, तो फिर वहाँ बच्चों का जो विकास होगा वो क्या होगा, वो ज़्यादा होगा। अगर किसी मान लीजिए किसी कक्षा, किसी संस्था में कोई भी सुविधाएँ उपलब्ध नहीं है तो बच्चे का इतना विकास नहीं होगा जितना विकास जो सुविधा वाली संस्था में होता है। तो यहाँ पर संस्थाएँ शिक्षार्थी की क्या मानसिक, सामाजिक कौशल आदि विकास के लिए जिम्मेदार होती हैं। उसके बाद देखते हैं शिक्षक और विद्यार्थियों के बीच संबंध स्थापित कर सफल शिक्षण का संचालन करती है। यानी कि संस्थागत सुविधाएँ जो होती है वो क्या करती है, शिक्षक और विद्यार्थी के बीच क्या करती है, एक अच्छा सा संबंध स्थापित करती है और शिक्षण को प्रभावित करती है।
अगर मान लीजिए कि टीचर्स को बच्चों को कुछ पढ़ाना है तो वो क्या करेगा? वो संस्था में जो सुविधाएँ उपलब्ध होगी, अगर मान लीजिए कि बच्चों को आपको एलिफेंट का वीडियो दिखाना है तो टीचर क्या करेगा, संस्था में जो कंप्यूटर होगा उस कंप्यूटर या तो फिर प्रोजेक्टर होगा तो उस प्रोजेक्टर की मदद से वो क्या करेगा, बच्चों को वीडियो क्लिप दिखाएगा हाथी के बारे में, ओके? एलिफेंट की वीडियो क्लिप दिखाएगा और बच्चों को एलिफेंट की जो कॉन्सेप्ट होता है वो क्लियर करेंगे। तो इससे क्या होगा, बच्चे और टीचर दोनों के बीच में संबंध भी कितने हो गए, अच्छे बनते जाएँगे। जैसे जैसे आप अध्ययन अध्यापन जो साधन सामग्रियाँ हैं, उन साधन सामग्रियाँ अगर संस्था में उपलब्ध है तो टीचर उन साधन सामग्रियों का उपयोग करके बच्चों को अगर पढ़ा रहे हैं तो बच्चे भी क्या करेंगे, टीचर के प्रति आकर्षित हो जाएँगे और वो लोग वही टीचर के आने की राह देखकर बैठेंगे कि वो टीचर आएँगे और कुछ अच्छा सिखाएँगे, कुछ नया सिखाएँगे, कुछ नई नई बात जानने को उनसे मिलेगी। तो इससे शिक्षक और विद्यार्थी के बीच में क्या होगा, दोनों के बीच में संबंध अच्छे बन जाएँगे। उसके बाद देखते हैं छात्रों के मानसिक एवं बौद्धिक विकास के लिए मनोवैज्ञानिक अध्ययन करते हैं। तो संस्थाएँ क्या करती है, छात्रों के मानसिक और बौद्धिक विकास के लिए मनोवैज्ञानिक अध्ययन करती है, यानी कि बच्चे किस पद्धति से सीख सीख रहे हैं, बच्चे किस तरीके से सीखेंगे, उसके बारे में वो मनोवैज्ञानिक अध्ययन करते हैं। और उसके बाद है अन्य कारक जिसमें पारिवारिक स्थितियाँ भी सम्मिलित होती हैं। तो पारिवारिक स्थितियों में क्या होता है, यदि शिक्षक की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं रहेगी और उसे अपने परिवार की चिंता रहेगी तो वह क्या करेगा, वो बच्चों को सही ढंग से नहीं पढ़ाएगा। यानी कि उनकी जो शिक्षक होती है उनकी पारिवारिक स्थिति भी शिक्षण की प्रक्रिया को इफ़ेक्टिव करती है। उसके बाद देखते हैं कक्षा का वातावरण। तो शिक्षक को क्या करना चाहिए, शिक्षक को कक्षा का जो वातावरण है वो अच्छा बनाना चाहिए जिससे बच्चे क्ला, क्लासरूम में अच्छे से पढ़ाई कर सके। अगर टीचर क्लासरूम का वातावरण इतना कड़क कर देगा, इतना नियंत्रण रख देगा तो बच्चा डरा डरा हुआ ऐसे ही टीचर के डर से, डर के मारे क्या करेगा, बैठेगा सही लेकिन वो कुछ पढ़ेगा नहीं। लेकिन उसका ध्यान होगा, टीचर जो बोल रहा है उस पर उसका ध्यान तो होगा, लेकिन वो बॉडी ही प्रेजेंट वहाँ पर होगी, माइंड वहाँ पर एबसेंट रहेगा। तो इसके इसके कारण क्या हो सकता है कि बच्चे को, बच्चे की जो सीखने की गति होती है वो धीमी हो जाएगी। तो ये भी कक्षा का जो वातावरण होता है वो भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। तो अगर कक्षा का वातावरण अच्छा होता है, कक्षा में जो सुविधाएँ होती है वो अच्छी होती है, भौतिक सुविधाएँ जो होती है वो भी अच्छी होती है, तो क्या है बच्चे अच्छे से पढ़ाई में ध्यान रखेंगे।
तो ये थे दोनों कारक, अन्य कारक थे जो पारिवारिक स्थिति है, जो शिक्षक के रिलेटेड है और कक्षा का वातावरण है, जो सुविधा के अकॉर्डिंग है। तो दोस्तों ये थी हमारी निदेशात्मक सुविधाओं के बारे में मैंने आज आपको बता दिया। कल से हम देखने वाले हैं जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है और जिसमें से क्वेश्चंस आने की संभावना बहुत ज़्यादा बनी रहती है, वो है शिक्षण विधियों के प्रकार के बारे में। तो कल हम देखने वाले हैं कि शिक्षण विधियों के प्रकार के बारे में कल हम देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। Thank you.